गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं SLC, CLC और TC यानी school leaving certificate, उसके बाद transfer certificate और college leaving certificate के बारे में। इसके बाद की जाए तीनों की तो तीनों एक ही होते हैं, लेकिन आपको अलग-अलग जगह पे ये मिलेंगे और इन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे। ये ऑनलाइन निकलेगा या ऑफलाइन निकलेगा, इसकी आवश्यकता कब पड़ती है, कब निकलती है, फिर ये जानेंगे कहाँ से निकलता है, इसके लिए आवेदन कैसे लिखा जाता है, फिर ये पूरी प्रक्रिया जानेंगे कैसे आपको प्राप्त होगा। उसके बाद हम जानेंगे ये कितना समय में आपको मिलेगा और इसको निकालने के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता है, ये सब के बारे में हम लोग जानेंगे। तो ये तीनों की अगर बात की जाए तो SLC, CLC यानी TC, ये तीनों एक ही चीज़ है, आपको अलग-अलग जगहों पर ये मिलता है। तो हम इस सब के बारे में भी आपको एक प्रति के माध्यम से दिखा देते हैं। जैसे आप देखिए यहाँ पे ये है transfer certificate. Transfer certificate की बात की जाए तो ये आपको यानी स्थानांतरण प्रमाण पत्र, ये आपको कब मिलेगा? तो जब आप प्राइमरी स्कूल में पढ़ रहे होंगे और मिडिल स्कूल में पहुंचे होंगे, यानी एक से लेकर आठवां जब आप पढ़ लिए होंगे, तो एट क्लास के बाद जब आप इस स्कूल के छोड़े होंगे तो आपको एक मिला होगा transfer certificate यानी TC यानी स्थानांतरण प्रमाण पत्र। तो ये आपको आठवां बाद मिलेगा। जब आप आठवां पास कर लेते हैं तो आप जाते हैं हाई स्कूल में। जब आप हाई स्कूल में जाएंगे एडमिशन के लिए तो आपको इसी TC की आवश्यकता पड़ती है। जब आप पहुंचिए हाई स्कूल में इसको लेकर तो आपका एडमिशन हो गया हाई स्कूल में, और हाई स्कूल में यानी आप टेंथ भी पास कर लिए, यानी आप जब मैट्रिक पास कर लिए तो यहाँ से आपको मिलेगा SLC यानी school leaving certificate यानी विद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र। जब आपको SLC मिल जाएगा मैट्रिक बाद तो आप फिर जाएंगे कॉलेज यानी इंटरमीडिएट करने यानी आईएससी करने या आईए करने। तो जब आप वहां पे पहुंचिएगा तो आपको एडमिशन हो जाएगा school leaving certificate से कहां पे, कॉलेज में आईएससी में। जब आप वहां पे पास कर लेंगे तो आपको मिलेगा कॉलेज द्वारा college leaving certificate, इसी को बोला जाता है CLC। ये आपको मिलता है इंटरमीडिएट बाद, यानी आप इलेवेंथ ट्वेल्थ कर लेते हैं तो आपको मिलेगा CLC यानी college leaving certificate. और जब college leaving certificate जब आपको मिल जाएगा तो अगर आप उस कॉलेज में अगर होता है ग्रेजुएशन तो आपको CLC बिना लिए हुए ग्रेजुएशन में एडमिशन हो जाएगा। अगर उस कॉलेज में ग्रेजुएशन नहीं होता है तो आपको कॉलेज द्वारा दिया जाएगा CLC यानी college leaving certificate. और इस college leaving certificate को लेकर जाना पड़ेगा आपको दूसरे कॉलेज में, और इस CLC से आपका एडमिशन फिर दूसरे कॉलेज में होगा ग्रेजुएशन में। और जब ग्रेजुएशन आप कर लेंगे तो आपको फिर मिलेगा college leaving certificate, ये ग्रेजुएशन में मिलेगा आपको, ये भी मिलेगा आपको जिस कॉलेज से ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो ग्रेजुएशन के बाद आपको फिर मिलेगा CLC।
अब ये आप जो CLC है, अब आप कहीं दूसरे यूनिवर्सिटी में जाते हैं या आप दूसरे फिर अन्य कॉलेज में जाना एडमिशन कराना है तो आपको फिर ये निकालना पड़ेगा, तब आपको जाकर फिर एडमिशन होगा। तो ये आप जान लिए SLC, CLC और TC के बारे में। तो अगर इसकी आवश्यकता की बात की जाए तो इसकी आवश्यकता दूसरे कॉलेज में एडमिशन के लिए की जाती है। और ये कब मिलता है तो आपको ये मिलेगा आठवीं पास के बाद भी, मैट्रिक के बाद भी, फिर आपको ट्वेल्थ के बाद भी और ग्रेजुएशन की बात की। और उसके बाद अगर जो भी कोर्स करते हैं, जैसे आईटीआई करते हैं या आप बीएड करते हैं, तो उसके बाद भी ये फिर आपको मिलेगा ये college leaving certificate या आपको सर्टिफिकेट, transfer certificate जो है आपको ये समय समय पर मिलते रहेगा। यानी आप एक कोर्स कर लेंगे तो उसके बाद ये मिलते रहेगा। उसके बाद ये कहाँ से मिलेगा तो आप जिस कॉलेज में पढ़ रहे हैं और कॉलेज पास कर लेते हैं तो उसी कॉलेज से ये मिलेगा। उसके बाद इसके आवेदन कैसे लिखे तो आवेदन हम पूरे लिखे हुए हैं नीचे, आपको बाद में बताएंगे। उसके बाद ये कैसे निकलेगा उसकी प्रक्रिया जानेंगे और कितना अगर समय लगेगा बात किया जाए तो आपको मिनिमम अगर बात की जाए तो आपको तत्काल में अगर निकालना है तो एक दिन का भी समय लग सकता है और मैक्सिमम की बात की जाए तो आपको दस दिन भी आपको समय लग सकता है। तो इसी के बीच में ये निकलता है। तो तत्काल के लिए इसके लिए अलग फीस है और इसको जो अगर रेगुलर यानी निकालना है यानी नियम से तो उसके लिए अलग फीस है। तत्काल की बात की जाए तो सभी कॉलेज का अलग अलग फीस होता है। उसमें तत्काल में कोई कोई कॉलेज 500 भी लेता है। अगर ऐसे अगर बात की जाए नॉर्मल तो आपको डेढ़ सौ से लेकर 200 के बीच में इसका चालान करता है और ये कॉलेज द्वारा प्राप्त हो जाता है। अगर हम बात करें ऑनलाइन या ऑफलाइन की तो आप ऑनलाइन के चक्कर में नहीं पड़िए। ऑनलाइन चक्कर में बाई पोस्ट लिखता है जो आपको नहीं देता है। आप जाकर सीधे कॉलेज में अप्लाई करें और ऑफलाइन जाके प्राप्त कर ले। उसके बाद इसके डॉक्यूमेंट की बात की है जो कौन कौन डॉक्यूमेंट्स लगते हैं तो आइए हम इसको जान लेते हैं। सबसे पहले अगर आप डॉक्यूमेंट्स की बात की जाए तो आपको एक application लिखना पड़ता है। application के बारे में कैसे लिखेंगे तो हम नीचे बताएंगे आपको। और उसके बाद कोई कोई जो कॉलेज है इसको निकालने के लिए एक application फॉर्म भी देता है जो कॉलेज द्वारा या स्कूल द्वारा खुद मिलता है, उसमें आपको केवल भरना पड़ता है और इसके साथ आवेदन भी लिखना पड़ता है। हालांकि कोई कोई कॉलेज में आवेदन के साथ ये दोनों नहीं भरे जाते हैं, लेकिन कोई कोई कॉलेज में ये दोनों दिए जाते हैं, तो आपको दोनों यहाँ पे हम लोग बताएंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन कार्ड आपको मिले होगा, जैसे CLC अगर निकाल रहे हैं तो आपको फर्स्ट पार्ट यानी बीए या बीएससी फर्स्ट पार्ट में आपको एक रजिस्ट्रेशन मिला होगा कार्ड, बताएंगे आपको कैसा है। ये देखिए, ये है रजिस्ट्रेशन कार्ड, आपको ऐसा मिला होगा, उसका एक फ़ोटो कॉपी लगेगा। उसके बाद हम बात करेंगे मार्कशीट या एडमिट कार्ड की, तो सभी कॉलेज द्वारा आपको जब पास करेंगे तो मार्कशीट या एडमिट कार्ड आपको मिला होगा, उसका आपको फ़ोटो कॉपी लगेगा। उसके बाद कॉलेज का जो कैश रिसिप्ट होता है, यानी जब एडमिशन लेते हैं आप तो आपको ऐसा आपको कैश रिसिप्ट मिला होगा, इसका भी फ़ोटो कॉपी या आपको कॉलेज द्वारा इसका जो स्टूडेंट आईडी होता है ये आपको लगेगा।
इसके अलावा अगर बात की जाए तो एक दो और डॉक्यूमेंट्स जो कॉलेज या स्कूल द्वारा आपको मिलेगा वो आपको इसमें लगाया जा सकता है। ये सभी कॉलेज द्वारा अलग अलग है, हालांकि ये जो मेन है ये सभी कॉलेज द्वारा लिया जाता है। जब ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप कलेक्ट करके एक जगह कर लेंगे और कॉलेज आएंगे तो कॉलेज में काउंटर के पास ये सभी जब जमा करेंगे तो आपको वहाँ पे एक चालान कटेगा और वह जो चालान कटेगा वह चालान आपका रिसीविंग होगा। वही रिसीविंग लेकर आपको कल होकर आना होगा या उसी दिन आपको जब बुलाए जब आपको उसी रिसीविंग के द्वारा आपको मिलेगा, यानी जो चालान कटा है वही आपका रिसीविंग होगा। तो चलते हैं हम इसके application की तरफ कि आपको CLC SLC के लिए आप application कैसे लिखेंगे, हम उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो application लिखने के लिए आपको सबसे पहले लिखेंगे यहाँ पे सेवा में, आपको एक कॉपी लेना है सादा पेज, वहाँ पे लिखना है सेवा में। उसके बाद प्रधानाध्यापक के पास पत्र लिखना पड़ता है तो लिखेंगे श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय। उसके बाद आप जिस कॉलेज में पढ़ रहे हैं उस कॉलेज का नाम, जैसे एक कॉलेज है ठाकुर प्रसाद सिंह कॉलेज यहाँ पे पटना। उसके बाद हम लिखेंगे विषय, यानी आप किस विषय में application को लिख रहे हैं, तो हम लिख रहे हैं CLC यानी SLC या TC के बारे में, तो हम लिखेंगे महाविद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र, यानी ये है CLC CLC। अगर आप SLC लिखते हैं तो यहाँ पे लिखिए विद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र निर्गत हेतु, यानी इसी निकालने के लिए हम application लिख रहे हैं। उसके बाद लिखेंगे महाशय सविनय निवेदन यह है कि मैं, यानी जो मैं हूँ, मेरा ये नाम, यहाँ पे अपना नाम लिखिए। फिर उसके बाद अपने पिता का नाम, यहाँ पे पता, पता में आप लिखिए एड्रेस, आपको विलेज, पोस्ट, आपको फिर लिखिए पुलिस स्टेशन, फिर उसके बाद आप लिख सकते हैं पिन कोड, फिर उसके बाद जब लिखिएगा राज्य, राज्य में आप लिख सकते हैं जो राज्य है वहाँ पे, उसके बाद लिखेंगे मैं फलना राज्य का निवासी हूँ, मैं आपके कॉलेज यानी कॉलेज का नाम देकर मैं आपके कॉलेज ठाकुर प्रसाद सिंह के पार्ट थर्ड की परीक्षा सफलतापूर्वक पास कर ली है और मैंने कॉलेज की जितनी भी बकाये सभी फीस है वह समय रहते जमा करा दी है। मेरे आगे की जो पढ़ाई होने वाली है वह दूसरे कॉलेज से होने वाली है जिसमें CLC यानी महाविद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र की आवश्यकता है। अतः श्रीमान से नम्र निवेदन है कि मुझे महाविद्यालय परित्याग प्रमाण पत्र शीघ्र प्रदान करने की कृपा करें। इसके लिए मैं आपका सदा आभारी बना रहूँगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे नीचे लिखेंगे आपका विश्वासी, यहाँ पे आपका नाम लिखिए। फिर आपका जो रोल नंबर है, रोल नंबर आपको फाइनल जो आपको कैश रिसिप्ट दिया होगा उस पर लिखा हुआ होगा, ये आप रोल नंबर लिखिए। फिर उसके बाद आपका जो सत्र है यानी कॉलेज में है तो आपको जो 18 से 21 या जो लिखा होगा वो आप जो इसमें है आप वो लिखे। यानी अगर विषय की बात किए तो आप जिस विषय से ऑनर्स किए हैं यहाँ पे वो लिखे। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर लिखना है और ये आवेदन लिख कर अगर आपको कॉलेज द्वारा दिया जाता है आवेदन फॉर्म तो उसमें भी लिखकर और ये दोनों को और जो डॉक्यूमेंट्स है इन सबको लगाकर पिन कर ले और जाकर काउंटर पे जाकर मिले और फिर वहाँ से चालान कटवाकर आप जाए, चालान कटवाकर फिर जाए आप बैंक, कॉलेज के अंदर ही उस बैंक में जाकर आपको इसमें एक चालान कटवाना है।
ये चालान का एक फ़ोटो कॉपी है। ये चालान कटाने के बाद आपको ये चालान ही आपका रिसीविंग रहेगा। आपको ये दो सौ रुपया नहीं है, ये दूसरे किसी का है, लेकिन आपको एक चालान का तरीका बता रहे हैं कि ऐसा आपको मिलेगा, आप इसको लेकर अपने पास रख ले, यही आपका रिसीविंग है, इसी के द्वारा आपको ये फिर प्राप्त होगा। तो यहाँ पे ये सभी प्रक्रिया आप जान लिए होंगे। बाकी अगर कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए चैनल को। धन्यवाद।